नमस्कार दोस्तो आज ये क्लास में फिर से आपका सौगत है और आज का हमारे टॉपिक है दोस्तो आटिकल 47 तो चलिए स्टार्ट करते हैं आपको पता है दोस्तो कि हम लोग अभी क्या पढ़ रहे हैं DPSP के बारे में हम लोग पढ़ रहे हैं Directive Principles of State Policy ये बहुत ही important topic है दोस्तो चाहे किसी भी exam के आप बात कर लें UPSC, PCS level, SSC level, Railways सब में इस topic से question पूछे जाते हैं तो चलिए दोस्तो स्टार्ट करते हैं Article 47 के बारे में जनना तो Article 47 में दोस्तो दो provision लिख रखे हैं पहला provision क्या है कि जो state है हमारी यानि हमारी जो सरकार है उसका काम क्या है कि state को क्या करना है nutrition and health का ध्यान रखना है यानि कि जो भारत की जनता है उनकी health का ध्यान रखने का काम किसका है हमारी सरकार का है nutrition provide करने का काम किसका है सरकार का है nutrition दोस्तों अब articles 47 कह रहा है यानि हमारे सविधान कह रहा है करने को इसलिए government क्या करती है इन चीजों से related schemes से लेकर आती है for example midday meal scheme आपको पता है कि सरकारी school में क्या होता है कि बच्चों को lunch provide किया जाता है free of cost तो midday meal midday midday meal scheme तो इससे क्या हुआ बच्चों को खाना मिल रहा है खाना मिल रहा है तो nutrition मिल रहा है इसके बाद दोस्तों free राशन प्रोवाइड किया जाता है आपको बता है काफी सारे लोगों को मतलब जो BPL होते हैं मतलब below poverty line के नीचे के लोग होते हैं इन schemes के दुरू ऐसा क्यू कर रही है कि constitution का article 47 government को यह काम करने को कह रहा है अब दोस्तों health की बात कर लेते हैं तो health related सवच्चता अभियान लोगों मतलब अगर साफ रहेगा हर जगा साफ रहेगी तो health का एक तरह से अपने आप health अपने आप सही रहेगी अगर हर जगा साफ सुतरा रहेगा आपको बताइए इसलिए सवच्चता भियान होगा ठीक है सवच्चता के बाद दोस्तों टॉइलेट से मरला आगर हम इसी से जाएं तो टॉइलेट से रिलेटिट स्कीम से government की कि खुले में सौच करना एक तरह से बंद करवा दिया मोदी जी की सरकार ने बहुत सारे स्टेट्स में दोस्तों टॉइलेट से बनवा दिये गाए गाउं अगर हमें ताकि लोगों को दिक्कत ना है एन उनकी हेल्थ ठीक रहे ठीक है तो यह पहला प्रोविजन है पहले प्रोविजन के अंदर ही दोस्तों क्या है न्यूट्रिशन एन हेल्थ अब यह दोनों ठीक रहेगा तो क्या होगा स्टेंडर अफ लिविंग भी आउटोमेटिक लिए अच्छ हो जाएगा लोगों तो दोस्तों यह है पहला प्रोविजन इसमें सिर्फ इतना ही है कि गवर्मेंट को क्या प्रोवोट करना है कि उनको लोगों का ध्यान रखना है nutrition का and health का यह पहला प्रोविजन है दोस्तों अब सेकिंड प्रोविजन जो है न वो थोड़ा सा important है इस case के अंदर क्यूंकि उसमें मैं आपको एक extra चीज़ बताऊंगा मतलब एक case के बारे में discuss करेंगे हम कि अभी एक case हमारे supreme code में pending है उस case के बारे में भी जानेंगे इसमें दोस्तों क्या है दूसरा प्रोविजन इस article का दूसरा प्रोविजन क्या है कि government prohibit कर सकता किसी चीज़ को अब वो चीज़ क्या है जिसको prohibit करना है intoxicating substances इसका मतलब ऐस पदार्थ जो की एक तरह से जान लेवा हैं लोगों की health को नुकसान करेंगे उनको government क्या कर सकती है prohibit कर सकती है रोक सकती है मतलब जैसे कि कोकेन हो गया यह मतलब चारस गांजा यह सब आपको बता ही इतनी असानी से मिलता नहीं यह इल्लीगली तरीके से मार्केट में बेचा जाता है क्योंकि government ने उस पे रोक लागा रखी है prohibit कर रखा है intoxicating substances को अब दोस्तों ऐसा प्रोविजन क्यों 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 दिया है इस आर्टिकल में अभी हमने पहला प्रोविजन पढ़ा कि government की जिम्मदारी है nutrition and health का ध्यान रखने की इसलिए दोस्तों दूसरा प्रोविजन इसमें यह डाला गया कि health का ध्यान तो रखना है पहले कैसे रख सकते हैं कि खाना दीजिए साफ सफाई रखी है तो health ठीक रहेगी बट ऐसा काम भी करना है जिससे की health खराब ना हो अगर citizens यानि भारत की जनता जो है उनकी health किसी चीज से खराब होती है तो government की जिम्मदारी है उसका prohibition करना उस पे रोक लगाना इसलिए दोस्तों चरस गांजा यह सारी चीज़े जो ह होता है इस पर government ने रोक लगा रखी है आपको पता है cocaine वगरा इन सबसे health खराब होती है बहुत ज्यादा एडिक्शन प्रवाइड करता है तो लोगों के दिमाग पे भी काफी एसर पड़ता है तो intoxicating का मतलब हो ही है जिससे की health खराब होती है अब दोस्तों हमारे समीधान म में एक आर्टिकल है पहले मैं आपको आर्टिकल जल्दी से बता देता हूं उसके बाद फिर हम कुछ और discuss करते हैं इस से related आर्टिकल 21 राइट तू लाइफ इसमें दोस्तों लिखा हुआ है कि राइट तू लाइफ अपनी choice के हिसाब से आप जी सकते है choice and dignity enjoying life with choice and dignity आर्टि तो क्या हुआ कि इस आर्टिकल ने बोला है कि government रोक सकती है यह government की मर्जी है बड़ DPSP का मतलब क्या हुआ कि government को हम force नहीं कर सकते यह non-justiciable rights है तो हम लोग कल को ऐसे नहीं जा सकते सुप्रीम कोट की जज सहाब जल्दी से government को बोलो कि इन चीज़ों पर रोक लगा दे सु alcohol आपको पता है alcohol क्या होती है शराब दारू इससे भी तो लोगों की health को दिक्कत आती है तो government इसको ban क्यों नहीं करती है इससे दोस्तों government काफी अच्छा का सा tax कमाती है सबसे आदा tax दोस्तों एनी चीज़ों से government निकालती है तो अब इसके अब जो cigarettes के उपर government warning लगा देती है कि जान के लिए मतलब हानीकाराख है सहत के लिए हानीकाराई के सब लगाती है वोग अपनी मर्जी से जबर्जस चीखाते हैं तो इसमें government की भी दिक्कत है नहीं क्योंकि अब लोग खुद ही अपना नुक्सान चाहरें तो government क्या कर सकती है इस case में यह तो दोस्तों अप क्योंकि दोस्तों एक तो ये medicine में भी काम आता है alcohol बट क्या हुआ एक दिन बिहार की government यानि नितिश कुमार सहाब जो है उन्होंने बोला कि बिहार में अब हम शराब नहीं बिकने देंगे उन्होंने total ban कर दिये दोस्तों कि ना ही शराब बनेगी ना ही शराब बिकेगी जो भ अब यह है दोस्तों DPSP इसमें हैं प्रोहिबिट कर सकती है government की मर्जी है ठीक है गवर्मेंट कैन प्रोहिबिट तो गवर्मेंट ने प्रोहिबिट कर दिया किसको alcohol को total ban लगा दिया यह स्टोरी यहां तक तो ठीक है दोस्तों उसके बाद क्या होता है जो लोग शराब पीन दो नहीं जा रहा तो क्या करेंगे इस जो इन्हों ने government यह नीती काली है इसका वीरोध करेंगे कहेंगे गलत किया है गलत किया है तो पूछेंगे कैसे गलत किया एंशराब को کیسे कर सकते हो यह तो medicine में यूज़ किया जाता है तो medicine में अगर आप मतलब इक तरह से medical में शराब इस्तमाल की जाती है दवाईया बनाने में आपको बता है alcohol का use होता है सैनिटाइजर भी दोस्तों बनाया गया तो इसमें भी alcohol का बनती हैं तो दूसरा प्रोविजन है हमारा फंडामेंटल राइट हम अपनी लाइफ को अपनी मर्जी से इंजॉय कर सकते हैं तो यह गौवर्मेंट को बोलते हैं कि आप कौन होते हैं रोकने वले कि हमें शराब पीनी चाहिए या नहीं पीनी चाहिए आपकी हिम्मत कैसे हु सब्सक्राइब नहीं बात है इन आति हैं कानून नीकाला था ना उसको नल एण‌व डिक्लेर來 न बात, तो क्या हुआ नितीश सहाब चले गए Supreme Court and दोस्तो Supreme Court में अभी ये matter pending case में पड़ा हुआ है अब देखते है Supreme Court इसमें अपनी क्या judgment देती है उम्मीद करता हूँ दोस्तो आपको Article 47 अच्छे से समझ आया होगा पहला provision हमने डिसकस कि है nutrition and health का and दूसरा provision कि government ban कर सकती है intoxicating substances को and दोस्तो यह जो मैं case बताया यह एक तरह से answer writing में काम आ सकता है आपको PCS लेवल में भी है अपको पता है कि अगर हम Supreme Court की and High Court की judgment court करते हैं अपने answer में तो फिर हमें extra marks मिलते हैं अगर दोस्तो आपको वीडियो पसंद आईए तो इसको जादा से जादा शेर करिए बहुत बहुत धन्यवाद